Arjun kapoor के नाम दर्ज हुआ एक बेहद शर्मनाक Record. Arjun kapoor की film the lady killer box office पर रिलीज हुई और पहले दिन इस फिल्म को देखने कोई मक्खी भी नहीं गई। महज 500 टिकट्स बिके हैं और अड़तीस हजार रुपए इस फिल्म ने फर्स्ट डे का कलेक्शन किया है। यह अब तक का सबसे लोएस्ट कलेक्शन है। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक खुद arjun kapoor और bhumi pednekar को भी नहीं पता था कि उनकी फिल्म इसी फ्राइडे को रिलीज हो रही है। यही कारण है कि स्टार्स भी अपनी इस फिल्म को ज्यादा प्रमोट नहीं कर पाए। बात करें arjun kapoor की तो arjun kapoor की पिछली सारी फिल्में सुपर फ्लॉप हुई है। उसके बावजूद arjun kapoor को आने वाले टाइम में आप एक बड़े बजट की फिल्म में देखेंगे। रोहित शेट्टी की फिल्म का वो हिस्सा है। अर्जुन के अलावा इस फिल्म में bhumi pednekar है। बात करें bhumi pednekar की तो वो भी अपनी इमेज चेंज करने के चक्कर में पिछले कुछ समय से डिफरेंट रोल्स कर रही है। Recently thank you for coming film उन्होंने की थी, उसको प्रमोट भी बहुत किया था, लेकिन उसके लिए भी उन्हें काफी क्रिटिसाइज किया गया था। अब अर्जुन और भूमि जब साथ में आए तो रिजल्ट क्या हुआ ये आप सभी के सामने है। जहां कुछ रिपोर्ट्स का कहना है कि फिल्म को महज 12 स्क्रीन्स पर ही रिलीज किया गया और थिएटर्स में रिलीज करना इस फिल्म को एक फॉर्मेलिटी थी, क्योंकि मेकर्स इस फिल्म को डायरेक्ट ott पर रिलीज करना चाहते थे। लेकिन अब ott ने नया रूल बना दिया है कि पहले फिल्म थिएटर में रिलीज होगी तभी ott पर आएगी, क्योंकि इससे पहले फिल्मों वाले खराब क्वालिटी की फिल्में बनाकर ott वालों को पकड़ा रहे थे। ऐसे में फिल्मों की क्वालिटी सुधरे, ott ने यह शर्त रख दी थी। और रिपोर्ट्स के मुताबिक arjun kapoor की इस फिल्म को इसी शर्त के चलते पहले थिएटर्स में रिलीज करना पड़ा और फिर इसे ott पर रिलीज किया जाएगा। लेकिन कुछ रिपोर्ट्स का यह भी दावा है कि फिल्म को 1300 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया है और फिल्म कोई देख ही नहीं रहा है, ना फिल्म का कोई बज़ है और ना ही इस फिल्म के बारे में किसी ने भी बात की है। लेकिन उसके बावजूद बात करें arjun kapoor की तो वो बड़ी फिल्मों का हिस्सा है और bhumi pednekar की बात करें तो वो एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड से आती है और फिल्म इंडस्ट्री में काफ़ी अच्छे कॉन्टैक्ट्स हैं और बड़े बजट के बड़े बैनर्स की फिल्मों में उन्होंने काम किया है।